हेलो दोस्तों, आपको मेरा ये वीडियो कैसा लगा? लाइक, शेयर और कमेंट करके मुझे ज़रूर बताएं और मेरे बेल आइकॉन को बटन को दबाएं ताकि आपको मेरा वीडियो सबसे पहले प्राप्त हो। त्यौहार का समय हर कार्य के लिए शुभ माना जाता है और यदि इसी दौरान कुछ धार्मिक कार्य भी किए जाएं तो इसका अधिक फल मिलता है। होली की रात तो वैसे भी पूजा और ज्योतिष के उपाय करने के लिए बहुत शुभ मानी जाती है, इसीलिए आज हम आपको कुछ ऐसे उपाय बताने जा रहे हैं जिन्हें करने से आपको आने वाले पूरे वर्ष में सुख और समृद्धि की प्राप्ति होगी। तो आइए जानते हैं इन उपायों के बारे में। दोस्तों, होली के दौरान कुछ मंत्रों का जप करने से आप महालक्ष्मी की कृपा प्राप्त कर सकते हैं। होली की रात देवी महालक्ष्मी सहित इष्ट देवी देवताओं की विविध पूजा करनी चाहिए। मंत्र जाप 108 बार या 1008 बार किया जा सकता है। मंत्र जप के लिए कमल के गट्टे की माला का प्रयोग करना चाहिए। इस मंत्र का जाप करें। मंत्र ओम श्री महालक्ष्मी नमः। जी हाँ दोस्तों, इस मंत्र का जाप करने से माता रानी बहुत खुश होती हैं। महालक्ष्मी के कमल के फूल, चंदन, कैसर, पीला वस्त्र, इत्र व मिठाई अर्पित करें। इसके बाद कुश के आसन पर कमल गट्टे की माला से मंत्र का जप करें। होली के बाद हर शुक्रवार महालक्ष्मी का विशेष पूजन इस मंत्र को जप करते हुए करें। महालक्ष्मी के इन उपायों को होली की रात करने से आने वाला समय सुख एवं समृद्धि से युक्त होगा। किंतु जीवन से जुड़े अन्य पहलुओं संबंधी उपाय भी होली की रात किया जा सकते हैं। उदाहरण के लिए विवाह में अगर बाधा आती है तो विवाह संबंधी उपाय भी किए जा सकते हैं। आइए जानते हैं विवाह संबंधी बाधा को दूर करने के लिए उपाय। होली की रात एक आसान पूजा से विवाह में आ रही बाधा को दूर किया जा सकता है। यदि कोई व्यक्ति विवाह योग्य है और कुंडली के दोषों के कारण कई प्रयासों के बाद भी विवाह नहीं हो पा रहा, तो होली की रात आगे आने वाले उपाय से कुंडली के दोष शांत हो सकते हैं। होली पर पान का एक साबुत पत्ता, एक साबुत सुपारी एवं हल्दी की गांठ लेकर शिव मंदिर जाएं। पान के पत्ते पर सुपारी और हल्दी की गांठ रखकर शिवलिंग पर अर्पित करें। इसके बाद अपने घर लौट आएं। घर लौटते समय पीछे पलटकर न देखें। यह प्रयोग रोज एक के बाद एक दिन करते जाएं। इससे विवाह योग को काट रहे घर ग्रह धीरे धीरे शांत हो जाते हैं। दोस्तों, इस पूजा को समय समय पर शुभ मुहूर्त का ध्यान रखते हुए कभी भी कर सकते हैं। मान्यता है कि इस उपाय से शिवजी की कृपा प्राप्त होती है और विवाह की बाधा और कुंडली के दोष धीरे धीरे खत्म होने लगते हैं। परंतु यदि दोस्तों किन्हीं कारणों से आप यह पूजा नहीं कर सकते तो एक और छोटा सा उपाय है जो विवाह में आ रही रुकावट को दूर कर सकता है। इसके लिए न किसी शुभ मुहूर्त की आवश्यकता है और ना ही पूजन के लंबे विधि विधान की आवश्यकता है दोस्तों। तो आइए जानते हैं वह उपाय क्या है जिससे हमें लाभ मिले। इसके लिए जातक को केवल होली की रात को किसी शिव मंदिर में शिवलिंग के पास दीपक जलाना है। ऐसी मान्यता है कि रात के समय शिवलिंग के पास दीपक जलाने से महादेव की विशेष कृपा प्राप्त होती है। ऐसा भी कहा जाता है कि जो भी व्यक्ति ये उपाय करता है उसके जीवन की कई परेशानियां धीरे-धीरे समाप्त हो जाती हैं। दोस्तों, अब होली की रात का ये आखिरी उपाय हनुमान जी के शरण में आकर करें। इस एक उपाय से सभी कामों में सफलता और पारिवारिक सुख प्राप्त होता है। जो भी भक्त सच्चे मन से हनुमान जी से सफलता एवं पारिवारिक सुख की कामना करते हुए यह उपाय करता है, उससे हनुमान जी वरदान जरूर देते हैं। तो आइए जानते हैं उस उपाय के बारे में। होली की रात हनुमान जी को जुड़ा यह उपाय कुछ इस प्रकार है। इसके लिए होली की रात में स्नान आदि करके पवित्र हो जाएं। यदि आप चाहें तो किसी हनुमान मंदिर जाएं या अपने घर पर ही हनुमान जी की प्रतिमा के सामने हनुमान चालीसा का जप कर सकते हैं। इससे आपको जरूर सफलता प्राप्त होगी। धन्यवाद।